हेलो इस्ट्राइन टाइम राहूल सर्यूमाइए टीजर फ्रॉम सिरम अकेडमी हाइज स्कूल सकना एंड टोडेश टॉपिक फ्रेक्शन एक्सरसाइज 7.1 क्लास 6 में हम उसा नंबर 4 हम सॉल करेंगे इसमें देखी दिया क्या है फोर नंबर उसन में वाट फ्रेक्शन ऑफ इन एक एक और मतलब आपको इसमें फ्रेक्शाल में आपको करना है फ्रेक्शन के लिए कैसे सकना नवन करेंगे फ्रस्ट इनके लिए जो यूनित है वो यूनित सेम आपने चेक्पिया आउगा यहां पर दिया वन आ डे मतलब वन डे इस एट आ बरस दिया हुआ है तो तो रिक्वार फ्रेक्शन क्या हो जाएगा अब आपको एक चीज क्लियर है आपने 7.1 में तो आपको बताया भी किया तो जो ग्रेटेस्ट नंबर होता है वो डिनोमेटर में यहां पर हम यहां पर यहां पर राइट कर देंगे मतलब 8 upon 24 यह क्या हो गया फ्रेक्शन में यहां पर राइट कर दिया सेम अब हमको इसके हैसी क्या करना है मुझा नंबर फिप्ट भी सॉल्व करना है वाट फ्रेक्शन आप दा आडे मतलब आप वन आर्स इन इस फुर्टी मिनट अब इसमें भी अब इसके युनिट क्या होने चाहिए यहा पर लिखा हुआ है और यहां पे 40 मिनट लगा है तो आप इसके लिए पहले क्या करेंगे कर आपको करना पड़ेगा देखिए कैसे आप में को करना है और आपके पास 40 मिनट ऑल्री दिया हुआ है तो फ्रेक्शन ऑफ 40 मिनट को अगर हम फ्रेक्शन में राइट करें तो क्या जाएगा 40 अब अगर आपको स्वाबन एंट करके इसका और राइट कर सकते हैं अब नेक्स आपको वुष्ट नमबर सिक्स बता देता हूं यह कैसे आपके लिए इंट्रेस्टिंट्स नोगा क्यों क्योंकि आप यह क्लास वुर्क में जैसे अपनों अपने लंच सेयर करते हो सेम ऐसे यहां प्रेशी परस मेंस आर्या विमन्यू एंड विवेक सेयर्स लैंज मतलब यह अपना लैंज क्या कर रहे हैं तो आर्या एर्या एस ब्रॉट ब्राउट टू सेंडविच एंड आर्या ने टू सेंडविच पर्चेस किया में जो सेंडविच बना हुए है वो वैजेटेवल का है है जो सेकंड जो सेंड्विश मेड है वो क्या है जैंस का है तो वन अदर सौरी दा अदर टू बवाए फॉर गट आप दब ब्रेंग देयर लंज एंड जो रिमानिंग जो तू परसंद है तू बवाए हैं वह अपना लेंच लाना क्या लेंच लाना भूल गए हैं अब यहां अग्री टू सेयर ही सैंडविश मतलब और आज़िया यहां पर क्या होगी अपना लेंच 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 करने के लिए एग्री हो गई हो इच सैंडविश आपको बताने मतलब इच परसंद वील है उपर सेयर मतलब ऑज जितने भी यहां पर संड टूटल थरी परसंद है यह कि आपको sandwich equal part में divide करना है अब कैसे करेंगे दिखेंगे इसके लिए फर्स्ट नंबर उसन क्या दिया हुआ है हाउ कैन आरिया डिवाइड इस सेंड्विस मतलब हाउ कैन आरिया मतलब आरिया सेंड्विच को कैसे डिवाइड करेगी कि वो equal share में equal part में वो सबको equal equal part में divide कर दे मींस आरिया को यहां पर क्या करना है सेंड्विच को ऐसे पार्ड में divide करना है ऐसे करना है उसको cut करना है कि all को equal equal मिलना चाहिए sandwich और बी नंबर में दिया हुआ है आरिया पर सेंड्विच को इच वाइड कि दिवाइड किया था इच परसन को कितना कितना दिया गया आपको यह बताना है अब देखें यहां पर आप इसके solution में आजाते हैं कैसे इसको solve करना है तो फर्स नंबर का यहां पर solution दिया हुआ है आरिया है डिवाइड इस सेंड्विच इंटो थी इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया तो इच आप देम विल गेट वन न पार्ट और सब को वन वन पार्ट दे लिया टृटल सैंडिश के थी पार्ट हो गये और leve МУЗЫКА सख्रेइसे लमें और बताना कि प्रेक्सिन आपको बताना था इसे परस्ण को कि 365 बैपके टॉट्टीन्हें pennail इस लिए अभी का तुट्र इन में सख्रेइस्ग बट्रेऊ है कि ऐसे मिद्धित करने आ तो सब्सक्राइए conductor तो आप इसको सॉल कर सकते हैं तो एक नमबर आपको निशुरल नमबर राइट करना है तो वाट फ्रेक्शन आफ देम अप्राइम नमबर राइट करना है तो प्राइम नमबर के फ्रेक्शन क्या होंगे मतलब आपको फ्रेक्शन में अप्राइट करना है तो कैसे पहले आप फर्स्ट आप क्या करेंगे रायट औल निशुरल नमबर बुट्विटीव टू एंड तुल की जो बीच के पूरे जो नमबर आ रहे हैं वह आप ओल राइ नंबर इस 11 यहां पर टोटल निश्रल नंबर है वह 11 है काउंट करके देखेंगे आप तो 11 होगा 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 टोटल निश्रल नंबर क्या है 11 अब आपको प्राइम नंबर बताना पड़ेगा नंबर ऑफ प्राइम नंबर कितने हो जाएंगे क्या होती है अपको में करना प्राइम नंबर किसा इसमें से टो अदूर प्राइम नंबर थी प्राइम नंबर तोट्ल कितने प्राइम नंबर हो गये देखे 1 2 3 4 5 तो यहां पर prime नमबर कितने आ जाएंगे तोटल 5 आ जाएंगे अब आपको require fraction में करना था तो 5 upon 11 means आपको prime number को fraction में convert करना था कितने part हो तो क्या हो जाएगा 5 upon 11 आ जाएगा सेम आप देखिए हमको 9 number motion को भी solve करना है 9 नमबर देखी कैसे solve करना है write the natural number one and two to one and 13 means आपको one and two से और one and 13 का अपको natural number write करना है तो what fraction of them are prime number two prime number का आपको fraction निकालना है तो सबसे पहले आप इसके लिए क्या करेंगे आप one and two to 13 के भी जितने नमबर all जितने between नहीं और जितने नमबर होते हैं वह हम write करेंगे तो देखे solution में क्या है का natural numbers from one and two to 113 और one and two one and three one and four one and five one and six one and seven one and eight one and nine one and ten and one and eleven one and twelve one and 13 यह हो गया है natural number one and two to 113 अब आपको इसमें क्या बताना है काउंट कर लिए टोटल कितने यहां पर निस्ट्राइल नमबर आ रहे हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve means total natural number क्या है तो टोटल निस्ट्राइल नमबर आप गिवेन तो टोटल नमबर आप गिवेन निस्ट्राइल नमबर यहां पर कितने हो जाएंगे 12 अब आपको बताना है प्राइम नमबर फ्रेक्शन में करना तो लिए कि तो प्राइम नमबर सार कॉन पॉन से हो जाएंगे ओनली तो फेक्टर सब्सक्राइब करेंगे तो वन अपॉन त्री आजाएगा फोर वन जब फोर फोर त्री जब टॉल यह उसन आपका कम्टीट हो गया है अब हम यहां पर स्टार्ट करेंगे उसन नमबर टैन अब देखिए उसन नमबर टैन हमको कैसे स्वाल करना है इसमें दिया हुआ है वा यह दो होगा यह आपको उतन है तो नमबर कितने नमबर अफ सर्कल है टेखिए टो यहां पर हमने राइट कर दिया है यहां अब यहां पर हम क्या करेंगे number of circles having x in them कितने में यहाँ पे जो circle जिसमें x बना हुआ है cross बना है वो 1, 2, 1, 2, 3, 4 तो कितने आ जाएंगे यहाँ पे 4 आ जाएगा अब आपको क्या करना है fraction में convert करना था require fraction क्या जाएगा 4 upon 8 cut करेंगे तो 1 upon 2 आएगा ऐसे आपको क्या करना है जो आपके बुक में जो इतने भी दिये है word problems जो आपको लग रहा है कि आप find कर सकते हैं वो आप find किजें त्योंकि यह fraction है यह आप से एक बर और और इसको आप देख लिजेगा इसके लिए आपको prime number भी आप से बनना चाहिए और आपकी बुक में कुछ अगर composite number भी आ सकते हैं पूछ लिया जा सकता है the between 2 to 12 and fraction आपको convert करना होगा composite number का तो इसके लिए आप से definition and their examples all यहाँ पर बनने चाहिए prime number, composite number odd number, event number अब यहाँ पर इतने भी आपकी जो remaining portion होगे वो आपको complete करना है so okay thank you strength